Hey guys welcome back to Shivom Classes. अब हम अपना जो टेंथ का एनसीईआरटी सॉल्यूशन जो देख रहे थे, हर एक क्वेश्चन को बिल्कुल डिटेल के अंदर डिस्कस कर रहे थे, उसमें आगे बढ़ते हैं और हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है the magnetic field in a given region is uniform. किसी भी कोई रीजन है उसके अंदर जो है magnetic field जो है वो क्या है, कांस्टेंट है, यूनिफॉर्म है। Draw a diagram to represent it. अब आपको एक डायग्राम से इस चीज को जो है वो शो करना है। यानी अगर जैसे मान लो मैं कोई डायग्राम बनाकर दूं और मैं आपको पूछूं कि बताओ इसके अंदर जो magnetic field है वो यूनिफॉर्म है या फिर वेरी कर रहा है, यानी कहीं पर कम कहीं पर ज्यादा है, तो आप इस चीज को किस तरीके से डिनोट जो है वो करेंगे, ये हमारे को जो है वो समझाना है। तो देखो magnetic field जो होता है वो हम जनरली किससे डिनोट करते हैं, वो मैग्नेटिक लाइंस से। जो magnetic field lines होती हैं उनके थ्रू जो है हम magnetic field को जो है वो डिनोट करते हैं। अगर हमारे को जो है वो दो तरीके से जो है क्या हो सकता है magnetic field, एक तो कांस्टेंट हो सकता है, यूनिफॉर्म हो सकता है, और दूसरा क्या हो सकता है, वेरी कर सकता है। वेरी का मतलब कहीं पर तो ज्यादा हो सकता है, कहीं पर जो है वो क्या हो सकता है, कम हो सकता है। अब सर इस चीज को कैसे डिनोट करते हैं, देखो जैसे मान लो ये वाला एरिया है, यहां पर अगर मेरे को इस चीज को बताना है कि इसके भी मैं टू पार्ट्स कर देता हूं और मेरे को इस चीज को शो करना है कि यहां पर जो है वो स्ट्रॉन्ग magnetic field है और यहां पर वीक magnetic field है, तो इस चीज को मैं कैसे डिनोट करूंगा। अब मैं क्या स्ट्रॉन्ग के लिए मैं क्या करता हूं, जो magnetic field lines हैं उनको मैं पास पास के अंदर डिनोट करता हूं इस तरीके से। जो magnetic field lines हैं वो क्लोजर टू ईच अदर है, जितनी ज्यादा पास होंगी इसका मतलब magnetic field जो है वो उतना ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। और अगर magnetic field जो है वो इस तरीके से दूर दूर है, फार फ्रॉम ईच अदर, तो यहां पर जो है वो क्या होगा, वीक, इसके कंपैरिजन के अंदर ये क्या होगा, वीक magnetic field को जो है वो शो करता है। और ये क्या हो गया, ये स्ट्रॉन्ग magnetic field. कैसे डिनोट किया, अगर magnetic field lines जो है वो क्लोज टू ईच अदर हैं, बहुत ज्यादा एक दूसरे के पास हैं इन कंपैरिजन टू अदर, इसके कंपैरिजन के अंदर यहां पर magnetic field lines जो है वो पास पास हैं, इसका मतलब यहां पर magnetic field जो है वो क्या है, एक स्ट्रॉन्ग magnetic field है। और यहां पर दूर दूर है, इसका मतलब क्या है, इसके कंपैरिजन के अंदर यहां पर magnetic field जो है वो क्या है, वीक है।
ठीक है, अगर अब मेरे को क्या बताना है, मेरे को यह बताना है कि यूनिफॉर्म magnetic field के लिए आप क्या बताएँगे, किस तरीके से शो करेंगे कि मैं देखकर बता दूँ कि भाई इसके अंदर magnetic field जो है वो क्या है, यूनिफॉर्म है, यानी कि हर जगह पे। जैसे ये मेरे पास कोई, कोई रीजन है, इतना सा कोई स्पेस है मेरे पास, ये वाला स्पेस है, कोई रीजन है, इस रीजन के अंदर magnetic field जो है वो यूनिफॉर्म है, कांस्टेंट है, चेंज नहीं हो रहा है। उसको अगर मेरे को शो करना है तो मैं क्या करता हूँ, जो magnetic field lines हैं उनको बिल्कुल पैरेलल के अंदर जो है वो मैं शो करता हूँ। पैरेलल के अंदर कैसे, ये, ये इसके पैरेलल में, ये इसके पैरेलल में, ये इसके पैरेलल में, ये इसके पैरेलल में। एक चीज यहाँ पर और ध्यान देनी है, वो कौन सी, वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर ये वाला स्पेस जो है वो सब के अंदर इक्वल होना चाहिए, जितना डिस्टेंस पे ये है उतना ही डिस्टेंस पे ये होना चाहिए, उतने ही डिस्टेंस पे ये, इतने ही डिस्टेंस पे ये, इतने ही डिस्टेंस पे ये। अगर ये सभी magnetic field lines जो कि एक दूसरे के पैरेलल के अंदर हैं, ये सब की सब एक इक्वल डिस्टेंस पे सिचुएटेड हैं, एक इक्वल डिस्टेंस पे जो है लोकेटेड हैं, तो इसका मतलब यहाँ पर जो magnetic field होगा वो कैसा होगा, यूनिफॉर्म होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो डिस्टेंस है, ये वाले जो डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस, इनके बीच की जो डिस्टेंस है वो सबके अंदर क्या है, इक्वल है। और अगर इसके अपोजिट हो तो कैसे होगा, जैसे मान लो कोई दूसरा रीजन मैं मान लेता हूँ यहाँ पे, जैसे ये कोई रीजन है, ये अब मेरे को एक बात बताओ, यहाँ पर जो डिस्टेंस है वो कुछ अलग है, ये वाली डिस्टेंस अलग है, ये वाली डिस्टेंस अलग अलग, ये है अलग है, ये अलग है, ये अलग है, तो क्या ये magnetic field यूनिफॉर्म होगा? तो आपका आंसर होगा नहीं, ये magnetic field जो है वो यूनिफॉर्म नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि यहाँ पर जो magnetic field lines हैं वो पैरेलल तो हैं, लेकिन उनके बीच की जो डिस्टेंस है वो सेम नहीं है, वो डिफरेंट सबके अंदर जो है वो आपको अलग-अलग देखने को मिल रही है। यहाँ पे कुछ अलग है, यहाँ पर अलग है। अगर यूनिफॉर्म magnetic field आपको दिखाना है तो इसका मतलब उन दो जो magnetic field lines हैं उनके बीच की जो डिस्टेंस है वो सबके अंदर इक्वल होनी चाहिए।
तो यहाँ पर ये magnetic field जो है वो यूनिफॉर्म नहीं है, लेकिन यहाँ पर जो मैंने शो किया है ये magnetic field जो है वो क्या है, यूनिफॉर्म है। क्यों है? क्योंकि यहाँ पर जो टू जो magnetic field lines है उनके बीच की जो डिस्टेंस है वो सब के अंदर क्या है, इक्वल है। सब के सब एक दूसरे से जो है वो इक्वल डिस्टेंस पे जो है वो सिचुएटेड है। बस आपको जो है वो इतना सा डायग्राम जो है अपने आंसर के अंदर बनाना है और इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन जो है वो करना है। एक्सप्लेन कैसे करेंगे कि भाई जो magnetic field lines है उनके बीच की जो डिस्टेंस है वो इक्वल है सबके अंदर, बस। तो चलिए अपना आंसर जो है वो डिस्कस करते हैं। नोटबुक के अंदर आपको किस तरीके से नोट डाउन करना है। ये कोई रीजन मान लिया मैंने, ये पूरा प्लेन है यहाँ पे, ये वाला, ये पूरा कोई प्लेन है, क्योंकि हमारे को बोल रखा है ना कि भाई गिवन रीजन, तो मैंने रीजन ये वाला मान लिया, भाई ये वाला रीजन जो है वो है, और इसके अंदर मेरे को एक magnetic field जो है वो यूनिफॉर्म magnetic field जो है वो शो करना है। और magnetic field को किस तरीके से शो करते हैं, magnetic field lines के थ्रू जो है हम शो करते हैं। अब वो यूनिफॉर्म है, उसके लिए मैं क्या कर रहा हूं, उसके लिए जो magnetic field lines है वो एक दूसरे के पैरेलल होंगे और उनके बीच की जो डिस्टेंस है, यानी कि ये वाली जो डिस्टेंस है वो सब के अंदर क्या होगी, इक्वल होगी। ये वाली जो डिस्टेंस है वो सबके अंदर इक्वल होगी। अगर ये इक्वल है तो इसका मतलब ये जो गिवन रीजन के अंदर जो magnetic field है ये कैसा होगा, ये यूनिफॉर्म होगा। अगर ये डिस्टेंस अलग-अलग होती तो ये यूनिफॉर्म magnetic field नहीं होता। तो आपको ध्यान यही देना है कि जो जो लाइंस हैं उनके बीच की डिस्टेंस पैरेलल है, इसका मतलब ये नहीं है कि वो यूनिफॉर्म होगा। पैरेलल प्लस उनके बीच की जो डिस्टेंस है वो इक्वल होनी चाहिए। तो इस तरीके से आप डायग्राम बनाएँगे और फिर उसके अंदर एक्सप्लेनेशन कैसे लिखेंगे, magnetic field lines are parallel straight lines for a uniform magnetic field. The lines are closer for a strong field and for away for a weak one. अगर magnetic field जो है वो स्ट्रॉन्ग है तो इसका मतलब जो magnetic field lines है वो क्लोजर टू ईच अदर हैं, एक दूसरे के पास पास हैं। और अगर एक दूसरे के दूर दूर हैं तो वहाँ पर magnetic field कैसा होगा, वीक होगा। और अगर magnetic field lines एक यूनिफॉर्म, एक इक्वल डिस्टेंस पे जो है वो लोकेटेड हैं तो इसका मतलब वो कैसा होगा, यूनिफॉर्म magnetic field होगा। तो अगर आपसे इसके बजाय ये क्वेश्चन भी पूछ लिया जाए, यूनिफॉर्म का तो आप समझ ही गए, यूनिफॉर्म का तो मतलब समझ ही गए, पैरेलल होने चाहिए, पैरेलल होनी चाहिए प्लस इक्वल डिस्टेंस होनी चाहिए।
ठीक है? तो पैरेलल प्लस इक्वल डिस्टेंस इसका मतलब वो कैसा है? यूनिफॉर्म। एक स्ट्रॉन्ग और वीक। अगर कोई magnetic field स्ट्रॉन्ग है तो इसका मतलब क्या है कि वहाँ पर जो magnetic field lines हैं वो क्या है? क्लोज हैं, एक दूसरे के बहुत ज़्यादा पास पास हैं, जैसे ये ये इस तरीके से, बिल्कुल पास, एक दूसरे के बहुत ज़्यादा क्लोज है। और weak magnetic field का मतलब क्या हो गया? ये एक दूसरे से क्या है? अवे फ्रॉम ईच अदर है, एक ज़्यादा डिस्टेंस पे लोकेटेड है, इस तरीके से। अब इन दोनों को अगर कंपेयर करेंगे तो यहाँ पर जो इनके बीच की डिस्टेंस है ये यहाँ पर ज़्यादा है, तो इसका मतलब जितनी ज़्यादा डिस्टेंस होगी वो magnetic field जो है वो उतना ही वीक होगा, और जितने ज़्यादा ये क्लोज होंगे magnetic field उतना ही स्ट्रांग होगा। और अगर यूनिफॉर्म की बात करें तो यूनिफॉर्म के अंदर जो पैरेलल लाइंस हैं, magnetic field lines पैरेलल होंगी और उनके बीच की जो डिस्टेंस है वो इक्वल होंगी। अब ये भी यूनिफॉर्म हो सकता है, अगर इनके बीच की डिस्टेंस इक्वल है तो यूनिफॉर्म हो सकता है, अगर इनके बीच की डिस्टेंस इक्वल है तो ये भी यूनिफॉर्म हो सकता है। तो वहाँ पे स्ट्रॉन्ग और वीक से कोई मतलब नहीं है, अपने को यूनिफॉर्म का मतलब ये है कि जो magnetic field lines है उनके बीच की जो डिस्टेंस है वो क्या होनी चाहिए, इक्वल होनी चाहिए और एक दूसरे के पैरेलल जो है वो होनी चाहिए। इस तरीके से आप इस क्वेश्चन का जो है वो आंसर लिख सकते हैं। इसको इस तरीके से आप नोटबुक के अंदर नोट डाउन कर सकते हैं। एक्सप्लेन मैंने आपको कर दिया। फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो एक काम करो, मेरा व्हाट्सअप नंबर जो है आप नोट डाउन कर लीजिए। अगर आपको नोट्स वगैरह भी चाहिए हो तो मैं वहां पे शेयर कर देता हूं बिल्कुल free of cost. Eight six nine six six zero eight five four one ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है। आप मेरे को व्हाट्सअप पे कोई डाउट है तो डाउट पूछ सकते हो, या फिर किसी भी सब्जेक्ट के अगर आपको नोट्स वगैरह चाहिए हो तो आप मेरे को व्हाट्सएप पे मैसेज कर देना, मैं आपको भेज दूंगा। या फिर एक काम करो, मेरा जो ऐप है उसके अंदर भी आप सब कुछ फ्री के अंदर एक्सेस कर सकते हैं। Shivom Classes नाम से हमारा जो ऐप है वो भी आप फ्री के अंदर एक्सेस कर सकते हो। उसके अंदर आपको सब कुछ फ्री के अंदर मिल जाएगा, notes, videos, model paper, NCERT solution, सब कुछ वहां पर जो है आपको अवेलेबल होगा। तो उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। वीडियो अच्छा लगा है, वीडियो समझ में आया तो वीडियो को लाइक कर देना, वीडियो को शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much.